हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम बनाएंगे सोयाबीन की सब्जी थोड़ा सा अलग तरीके से, बहुत ज़्यादा टेस्टी ये बनके तैयार होने वाला है। देखिएगा वीडियो को लास्ट तक, रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए हम बनाते हैं सोयाबीन की सब्जी। इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे एक कप सोयाबीन लिए हैं, मीडियम साइज वाला है ये, ना बड़ा है ना छोटा। और इसे बॉयल नहीं करना है हमें, पानी डाल के आप इसे रख दीजिए ढक के, ये अपने आप सॉफ्ट हो जाएगा। जब तक हम आगे की तैयारी करेंगे तब तक ये सॉफ्ट हो जाएगा। गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाए हैं, इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल गरम हो जाएगा तो इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे और एक चम्मच साबुत धनिया डालेंगे। थोड़ी देर हम इसे भून लेंगे और अब इसमें हम डाल देंगे थोड़े से लहसुन की कलियां साफ करके, 10 से 12 लहसुन की कलियां और 1 इंच अदरक का टुकड़ा कट करके डाल दिए हैं। दो मीडियम साइज के प्याज को मोटा मोटा चॉप करके डाल लिए हैं और यहीं पे हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि ये जल्दी से फ्राई हो जाए। तो आधे चम्मच के करीब नमक डाल दिए हैं और प्याज को थोड़ी देर हमें भून लेना है। अब यहाँ पे हम इसमें एक मीडियम साइज के टमाटर को मोटा मोटा चॉप करके डाल दिए हैं और टमाटर सॉफ्ट हो जाए तब तक इसे आप भून लीजिए। तो यहाँ पे प्याज भी भुना गया है, टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, तो इसे हम निकाल लेते हैं। और अगर आपके पास टाइम है तो इसे ठंडा होने दीजिए, ठंडा हो जाए तभी पीसिएगा। अगर आपको मेरी तरह जल्दी है तो इसमें एक दो आइस क्यूब डाल के पीस लीजिए। और सेम कढ़ाई में यहाँ पे हम डाल देंगे दो चम्मच तेल और तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें एक तेज पत्ता तोड़ के डाल देंगे। और ये जो मसाला हम फ्राई किए थे ना, उसे हम पीस लिए हैं, तो ये मसाला हम इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा पानी लेके जार को धो के भी डाल देंगे और इसे हमें भूनना है अच्छे से। पर यहाँ पे ना हम इसमें मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे। तो एक चम्मच हम कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा, तीखा नहीं होगा। आधा चम्मच हल्दी पाउडर और टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे। और यहाँ पे हम आधा चम्मच तीखा वाला मिर्ची पाउडर भी डालेंगे, तीखा आप अपने पसंद से लीजिएगा। और अब हमें मसाले को अच्छे से भुनना है तब तक जब तक मसाले से तेल अलग ना दिखने लगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाला हमारा बहुत अच्छे से भुना चुका है। अब इसमें हम सोयाबीन डाल देंगे, जिसे हम पानी में रखे थे फूलने के लिए। ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, तो धो के पानी निचोड़ के ले लिए हैं। मसाले में सोयाबीन को डाल दिए हैं। एक से डेढ़ मिनट आप सोयाबीन को मसाले के साथ भून लीजिए।
फिर उसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। तो जैसा आप ग्रेवी पसंद करते हैं, पतला गाढ़ा, उस हिसाब से पानी डाल लीजिए। हम यहाँ पे दो कप के करीब पानी डाले हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और पाँच से छः मिनट हमें पकाना है। मीडियम गैस के फ्लेम पे ढक के हम इसे पका लेंगे। तो यहाँ पे हम इसे कवर कर देते हैं और पाँच छः मिनट पकाने के बाद सब्जी को चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे छः मिनट हो गया है, देख सकते हैं आप ग्रेवी भी गाढ़ी हो गई है और बस सब्जी तैयार है। यहाँ पे हम इसमें डाल लेंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी। आप चाहे तो इसे गरम करके क्रश करके डाल सकते हैं। हम इसे ऐसे ही डाल लिए हैं। एक छोटी चम्मच के करीब गरम मसाला पाउडर डाले हैं और ढेर सारा कटे हुए धनिया का पत्ता डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और अभी हम गैस बंद नहीं किए हैं। अच्छे से मिला के कवर कर दीजिए, उसके बाद गैस बंद कर देंगे और थोड़ी देर हम इसे ढके हुए ही छोड़ देंगे। पाँच मिनट बाद सब्जी को चेक कर लेंगे। तो पाँच मिनट बाद सब्जी आपका कुछ ऐसा दिखेगा। बहुत ज़्यादा टेस्टी सोयाबीन की सब्ज़ी बनके तैयार है सर्व करने के लिए। हम यहाँ पे इसे सर्व कर लिए हैं। एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। बनाना भी आसान है, सिंपल मसाले के साथ ये बन भी जाता है। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होता है। तो ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा रेसिपी। अगर रेसिपी मेरा आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें बता दीजिए ताकि हम उसे सुधार सकें। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।